Hello candidates and welcome to government crackers. So अगर आप AFCAT 1 2021 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो ये सेशन आपके लिए है। चाहे आप AFCAT examination technical branch के लिए प्रिपेयर कर रहे हो जहाँ पे आपको AFCAT and EKT दोनों देना होगा, या आप नॉन टेक ब्रांच के लिए प्रिपेयर कर रहे हो AFCAT examination, बिना स्किप किए आप इस सेशन को देखिए ताकि आप फर्स्ट अटेम्प्ट में किस तरह से क्लियर कर सकते हैं एग्जामिनेशन को। बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी है जो मैं आपको यहाँ बताने जा रही हूँ, ठीक है। सो, किसी भी एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए ज़रूरी होता है कि आप उसके बारे में जानें, आप उस पेपर पैटर्न को समझें। यहाँ पे मैं आपको बहुत ब्रीफ में एक्सप्लेन करने जा रही हूँ basically AFCAT and EKT का syllabus एंड उसका पैटर्न। मेरिट में आने के लिए आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको अपना स्टडी प्लान इस तरह से बनाना है कि 190 प्लस आपका स्कोर अगर होता है और आप एसएसबी में रिकमेंड होते हैं तो आपके 100% चांसेस होते हैं कि आप मेरिट इन आएंगे, यानी आपका श्योरिटी लेवल बहुत ज़्यादा हो जाता है। क्योंकि मैं आपको बताऊं एयरफोर्स में बहुत ज़्यादा हाई मेरिट जाती है, तो वो अचीव करने के लिए आपको स्कोर जो है रिटन एग्जामिनेशन का वो एज अ बैकअप सपोर्ट रखना होगा, ठीक है। अब बात करते हैं एग्जामिनेशन के बारे में। उससे पहले मैं कहूँगी जिन लोगों ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, आप यूट्यूब चैनल govtcrackers को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही मैं बता दूं there is an offer, जिन लोगों को भी कोर्स चाहिए डिफेंस एग्जामिनेशन रिलेटेड, चाहे आपके एसएसबीज़ हों या आपके रिटन एग्जामिनेशन हो, आपको थाउजेंड रुपीज़ के अंदर सारे के सारे डिफेंस रिलेटेड कोर्सेज जो हैं वो अवेलेबल मिलेंगे only on government crackers, W W W dot government crackers dot com पे। तो आप विजिट कर सकते हैं, अगर आपकी कोई भी रिक्वायरमेंट हो तो आप कोर्स को अवेल कर सकते हैं। और आपको हर कोर्स के साथ कुछ मटेरियल फ्री ऑफ कॉस्ट हम देंगे, जैसे कि free newspaper, monthly magazine, ten words vocabulary के and current affairs in English and Hindi. तो ये सारा मटेरियल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, इसके लिए कोई भी अलग से चार्जेस नहीं होंगे। न्यूज़पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है इन सब में, जिसमें आपको पता है कि चाहे आप रिटन एग्जामिनेशन दो या इंटरव्यू दें, एक न्यूज़पेपर सजेशन आपको हर एग्जामिनेशन में दिया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं पेपर पैटर्न की। तो एयरफोर्स का जो एग्ज़ाम है उसके पेपर पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो दो घंटे का आपका एग्जामिनेशन होता है जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन के मार्क्स होते हैं तीन, यानी टोटल आपका पेपर हो गया थ्री हंड्रेड मार्क्स का। इसमें जो सेक्शंस होते हैं वो आपका होता है जनरल अवेयरनेस का सेक्शन, इंग्लिश का section, numerical ability and reasoning के सेक्शंस। वहीं अगर मैं बात करूं EKT, तो जो भी आपका टेक्निकल ब्रांच होता है, जो भी आपकी चॉइस होती है, चाहे आप मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस या इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ जा सकते हैं, जिसका ड्यूरेशन 45 मिनट्स होता है। 50 क्वेश्चंस आते हैं एंड मार्क्स उसके होते हैं 150, यानी एक क्वेश्चन यहाँ पे भी तीन मार्क्स का होता है।
अगर मार्किंग स्कीम की मैं बात करूं तो तीन मार्क्स मिलते हैं for every correct answer, one mark deduct होते हैं इनकरेक्ट आंसर, और अगर आपने नहीं आंसर करा हो तो आपके मार्क्स नहीं डिडक्ट होते हैं। अब देखिए इंडिविजुअल सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। AFCAT is an examination, जैसे आपको पता होता है कि यहाँ पे चार सेक्शंस हैं और चारों सेक्शंस की अपनी कोई इंडिविजुअल कट ऑफ नहीं है, इसीलिए AFCAT एग्जामिनेशन काफ़ी हद तक बहुत ईजीएस्ट एग्जामिनेशन है सॉल्व करने के लिए एंड क्लियर करने के लिए। चार सेक्शंस मैंने आपको बताए थे जिसमें से सेक्शन वाइज मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन मैंने आपको बता दिया। सबसे ज़्यादा वेटेज होता है रीजनिंग सेक्शन में और सबसे ज़्यादा ईजी भी होता है रीजनिंग सेक्शन में, लेकिन सबसे ज़्यादा गलतियां भी रीजनिंग सेक्शन में होती हैं। रीज़न बीइंग हमारा ओवर कॉन्फिडेंट और हम छोटी-छोटी चीज़ों को निगलेक्ट करते हैं, क्योंकि reasoning section is all about your observation, your skills, your you know ability to differentiate, और हद से ज़्यादा आपको फोकस्ड और कंसंट्रेशन करना होता है जब आप रीजनिंग के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं। Next is general awareness and English के 25 25 क्वेश्चंस होते हैं एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी या मैथ्स के मैं कहूँगी 18 क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर आप किसी तीन सेक्शन में अपनी पकड़ अभी से स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, which is not very difficult क्योंकि आपका एग्जामिनेशन फेब में होना है, और अगर आप अभी से दो या एक घंटे की भी पढ़ाई करते हैं तो that is more than sufficient to clear the examination अगर आप इस स्ट्रैटेजी को जो है वो फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जनरल अवेयरनेस के जो क्वेश्चंस हैं, आपका हिस्ट्री हो गया, स्पोर्ट्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, डिफेंस हो गया, art culture, international current affairs, politics, civics and basic science. इन सब में मैं बताऊंगी कि आपको प्रायोरिटाइज़ करना है। सबसे पहले आपको डिफेंस रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स हो गए, जनरल अवेयरनेस हो गए, स्टैटिक या करंट अफेयर्स, आप, आपको डिफेंस कवर करना है। Then comes your sports, then your national and international relations, and उसके बाद फिर आप इकोनॉमी एंड पॉलिटी आप कवर कर सकते हैं। उसी तरह इंग्लिश में there are only specific set of questions जो पूछे जाते हैं, जैसे आपका कॉम्प्रिहेंशन हो गया, फिल इन द ब्लैंक्स हो गए, एरर डिटेक्शन हो गया, सिनोनिम्स एंटोनिम्स हो गया, एंड बेसिक ग्रामर के बिहाफ पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं। तो बहुत ही स्पेसिफिक पढ़ाई करने की ज़रूरत है रेदर देन जो हम कंप्लीट वास्ट syllabus, कोई भी बुक अगर आप लेंगे बेसिक इंग्लिश की तो आपको बहुत वास्ट syllabus फॉलो करना होता है, which is actually not required for AFCAT exam. Similarly, numerical ability के लिए only few topics are there जिनको आपको सॉल्व करने की ज़रूरत है, जैसे आपका डेसिमल फ्रैक्शन हो गया, सिंप्लीफिकेशन हो गया, एवरेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, simple interest, profit loss, percentage, time and distance and time and work. और वही मैं बात करूँ रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड के, तो वर्बल नॉन वर्बल के कुछ क्वेश्चंस जैसे embedded figures, missing characters, बेसिक अरेंजमेंट्स या रोटेटेड ब्लॉक्स, एनालॉगी हो गया, ये कवर करना होता है। And military current affairs and static GK, again a very important question क्योंकि आप डिफेंस एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं। तो ये आपके कुछ टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने चाहिए। वहीं अगर मैं बात करूं EKT एग्ज़ाम की, तो कुछ फंडामेंटल होते हैं आपके इंजीनियरिंग syllabus के, वो फंडामेंटल सबसे पहले आपको तैयार करने की ज़रूरत है। Then specialised branch wise there are certain topics, जैसे यहाँ पे कंप्यूटर साइंस में इट इज़ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया, एनालॉग डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स हो गए, कंप्यूटर नेटवर्क्स, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हो गए। And allied engineering topics are control engineering, telecommunication, radar theory, instrumentation, antenna wave propagation, microwave engineering. उसके अलावा फंडामेंटल्स पे आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। AFCAT is not a very, EKT का जो एफ, एग्ज़ाम है that is not very difficult, बहुत ईजी होता है। अगर आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रॉन्ग है तो आप बहुत आसानी से इस पेपर को क्लियर कर लेंगे। अब आता है मैकेनिकल का। अगेन मैकेनिकल में आपके फंडामेंटल्स को आपको प्रिपेयर करना है। स्पेशलाइज्ड ब्रांच टॉपिक्स की अगर मैं बात करूँ तो it is thermodynamics, engineering mechanics, material science, manufacturing science and machine drawing. And allied engineering topics is aerodynamics, flight mechanics, airport, aircraft structures, power plant engineering, industrial engineering and automotive engineering. Electronic and electronics की बात करूं तो it is microwave engineering, analogue and digital electronics, electronic devices, telecommunication, control engineering, electrical engineering. Allied subjects are switching theory, computer networks, radar theory, network theory, information technology. So these are few topics जो आपको ब्रांच वाइज कवर करना है। ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बहुत स्पेसिफिक टॉपिक्स होते हैं, यानी आपको बहुत स्पेसिफिक होना है। तो मटीरियल से रिलेटेड आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप विजिट कर सकते हैं W W W dot government crackers dot com पे। यहाँ पे कंप्लीट AFCAT कोर्स अवेलेबल है। जैसे मैंने बोला the cost is very affordable, साथ ही आपको फ्री एड्स ऑन मिलेंगे, जैसे न्यूज़पेपर हो गया आपका, वो कैब हो गया, करंट अफेयर्स हो गए, और सिर्फ आपको ये पूरा का पूरा मटेरियल वन गो में मिल जाएगा। और जिसमें आपके प्रीवियस जो हैं वो पेपर्स, 10 सेट ऑफ पेपर्स कवर होंगे, यानी 2020 तक, 20, अ, तक जो भी आपके एग्जामिनेशन हुए हैं वो सारे प्रीवियस ईयर के पेपर्स भी कवर होंगे। And there will be n number of things that will be getting with that course. तो आप उसको जाके वेबसाइट चेक करके विजिट कर सकते हैं। वन टाइम पेमेंट है, 24 आवर्स के अंदर आपके पास आपका मटीरियल होगा। तो जो आपको अभी मटीरियल के लिए सर्च करना पड़ रहा है, ये कंपाइले, कंपाइल्ड फॉर्म में थ्रू एक्सपर्ट्स आपको मिलेगा, जहाँ पे आपका काम होगा सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करना। रेशियो की मैं बात करूँ तो govtcrackers से अभी तक AFCAT के लास्ट अगर मैं रेशियो की बात करूँ, 80% ऑफ स्टूडेंट्स ने रिटन एग्जामिनेशन को क्लियर करा हुआ है। You want to make it above 90% and, uh, we are trying our best, लेकिन हार्डवर्क आपकी तरफ से भी चाहिए बिकॉज अल्टीमेटली पढ़ाई आपको करनी है। But will try to help you out in all possible ways. So I will see you in the next session. Till then, जय हिंद।